हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बिना गैस चलाए पाँच मिनट में बनने वाली टेस्टी मिठाई बनाना बताऊंगी। जो आप मार्केट से महंगे वाली मिठाई लेकर आते हैं ना, उससे कम नहीं है। बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम सामान में ये मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। तो देखते हैं कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम लेंगे ग्राइंडर जार और इसमें डालेंगे हाफ कप शुगर, साथ ही डालेंगे दो हरी इलायची का पाउडर। इसमें हम डालेंगे पाँच काजू, मैंने यहाँ टोटा काजू लिए हैं। इसको हम ग्राइंड कर लेंगे, बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेंगे, दरदरा नहीं रखना। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप डेसिकेटेड कोकोनट। इसका भी हम एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप milk powder, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दूध। दूध आपने ध्यान से डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है, इसमें ज़्यादा दूध नहीं लगता है। जैसे जैसे शुगर में मॉइस्चर आता है वो अपना मॉइस्चर छोड़ने लगता है। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल खोए जैसा लग रहा है। इसका और टेस्ट बढ़ाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। आपने इसको हल्के हाथों से मिलाना है, बहुत ज़्यादा ज़ोर से नहीं मिलाना। जैसे जैसे मिक्स करेंगे मावे के जैसा दिखेगा। इसके तीन पेड़े बना लेंगे और एक पेड़ा लेकर इसको शेप देंगे। ये देखिए इस तरह से हम रोल बना लेंगे। इस तरह से सारे रोल बना लेंगे और एक प्लेट में रख देंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसको पंखे के नीचे रखेंगे ताकि ये थोड़ा सा ड्राई हो सके। और ऊपर से हम चांदी का वर्क लगा देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप लगा लें। अब हम इसको पीसेस में कट कर लेंगे। बिल्कुल मावे जैसी क्रीमी, सॉफ्ट और टेस्टी मिठाई बनकर रेडी है। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching my video.